गुड मॉर्निंग बच्चों, और चलो आज हम लोग ग्रामर देखेंगे। ये पेड कोर्स है, ठीक है। पेड कोर्स को मैंने क्रैक कर रखा है ताकि ये सबके लिए ओपन हो जाए और सब इसको अनगणि अनगिनत बार देख पाएँ, जितनी बार मर्जी है उतनी बार देख पाएँ। और वैसे भी जो मैं यहाँ पे दे रहा हूँ तो यहाँ पे ना बहुत कम डेटा खर्च होगा, और जहाँ पे वो चलता है वहाँ पे डेटा काफ़ी ज़्यादा खर्च होता है। तो खैर उसका अपना कमी है, मैं हटाता हूँ। और इसको जो वीडियो मैं दूंगा इसको डाउनलोड करके भी देख सकते हो, तो ये एक इसका एडिशनल बेनिफिट है। तो चलते हैं ग्रामर में, हम लोग देखेंगे articles, parts of speech, noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, subject verb agreement को देखेंगे, टेंस को देखेंगे, मॉडल्स को देखेंगे, नरेशन को देखेंगे, ठीक है। इसके बाद है ना वोकेबलरी को हम लोग थोड़ा सा एडवांस करेंगे, जिसमें कि साइनोनेम्स और एंटोनेम्स को देखेंगे, आइडम्स और प्रोवर्ब्स को देखेंगे, फ्रेजल वर्ब्स को देखेंगे, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन को देखेंगे। फिर आते हैं कॉम्प्रिहेंशन पे, तो हम लोग देखेंगे अनसीन पैसेज को, पैरा जंबल्स को देखेंगे, इसके बाद सेंटेंस जंबल्स को देखेंगे, ओपनिंग क्लोजिंग स्टेटमेंट्स को देखेंगे, और इसके बाद पैरा कंप्लीटेशन को देखेंगे। तो ये सारा चीज़ करेंगे। अब पहले नाउन को देखेंगे हम लोग ढंग से। इससे क्या है, दो तीन क्वेश्चन हर एग्जाम में आते ही आते हैं। तो हो सकता है कि नाउन जो है ना, इसको ऐसा करते हैं कि नाउन को दो पार्ट में देखते हैं अच्छे से। तो देखिए नाउन क्या होता है, तो नाउन्स जो होता है वो होता है noun is a name of any person, place और थिंग्स। क्या होता है, noun is a name of any person, place और थिंग्स। या फिर हम इसको यहीं तक छोड़ देंगे, नाउन is a name, यहीं तक हमारा काम हो जाएगा। नाउन is a name, इसको यहीं तक रखने दीजिए, लिखिएगा भी तो noun is a name. Noun क्या होता है, बस नाम। Noun is a naming word, noun is a फलाना चिलाना सब भूल जाइए। क्या होता है, नाउन is a name, बस यहीं तक रखिए याद। आगे हम लोग देखते हैं एग्जाम्पल्स देखते हैं, ठीक है। तो कोई भी नाम है, जैसे कि कोई भी नाम है, Shreya is an outstanding singer. तो यहाँ पर देखिए श्रेया क्या है, नाउन है, और सिंगर क्या है, ये भी हमारा नाउन है। दूसरा वर्ड देखिए, what is the name of your child. यहाँ पे नेम तो क्या है, नाउन है, और चाइल्ड क्या है, ये भी नाउन है। Mohan is a common name, Mohan क्या है, नाउन है, और नेम क्या है, ये भी नाउन है, ठीक है। चलिए इसको और क्लैरिफाई करते रहेंगे, और हम लोग जो दो क्लास लेंगे ना, उसमें नाउन से संबंधित जो भी अशुद्धि है वो सब कभी नहीं होगी जीवन में, और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में ये महत्व रखता है काफ़ी ज़्यादा। अब देखते हैं नाउन को।
नाउन क्या होते हैं? काउंटेबल और अनकाउंटेबल, दो तरह के नाउन होते हैं। जैसे काउंटेबल नाउन जिनको हम गिन सकें, वैसे नाउन जिनको हम गिन सकें, जैसे pen, book, window, man, girl, remote, इन सबको क्या हम लोग गिन सकते हैं। लेकिन अनकाउंटेबल नाउन को देखिए, जैसे कि सैंड है, एंगर है, गुस्सा, आपको दो गुस्सा आ सकता है, पांच गुस्सा आ सकता है, नहीं आ सकता है ना। सैंड है, सैंड आप तौल सकते हैं, गिन सकते हैं क्या? वाटर, वाटर पानी को गिन सकते हैं, नाप सकते हैं लीटर में, लेकिन गिन नहीं सकते। तौल भी सकते हैं लेकिन गिन नहीं सकते। वायल, एयर, लिंक, इन सबको क्या कर सकते हैं? नहीं गिन सकते हैं। तो ये क्या है? अनकाउंटेबल नाउन है। अब देखिए अनकाउंटेबल नाउन्स को देखिए, जैसे कि ऑनेस्टी। ऑनेस्टी क्या है? नाउन है, ठीक है। अब ऐसे वर्ड्स हमने क्यों लिए हैं ऑनेस्टी? क्योंकि एडजेक्टिव और नाउन में हमें एक डिफरेंस समझना है, ठीक है। तो ऑनेस्टी क्या है? नाउन है। और ऑनेस्ट क्या है? वर्ब है। स्मार्टनेस क्या है? हमारा नाउन है जो व्यक्ति की क्वालिटी को बताता है। और स्मार्ट क्या है? हमारा एडजेक्टिव है जो विशेषता बताता है। ब्यूटी क्या है? ब्यूटी नाउन है। और ब्यूटीफुल क्या होगा? एडजेक्टिव। कनिंगनेस, चालाकी क्या है? नाउन है। कनिंग क्या है? क्वालिटी है। इंटेलिजेंस क्या है? नाउन है। और इंटेलिजेंट क्या है? एडजेक्टिव। हैप्पीनेस क्या है? हमारा जो है वो नाउन है। हैप्पी क्या है? एडजेक्टिव। तो ये बेसिक चीज़ है जो हमें जानना ज़रूरी है। इसको अच्छे से ध्यान से देखिए, जैसे जैसे आगे पढ़ते जाएंगे हमारे कई सारे कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर होते जाएंगे। तो देखिए ये सब क्या है? अनकाउंटेबल नाउन्स है। Honesty, smartness, beauty, cunnings, intelligence, happiness और इम्पोर्टेंस। और ये जो एडजेक्टिव है वो इसके साथ साथ कौन सा है adjective? Honest, smart, beautiful, cunning, intelligent, happy, important, ये सब क्या है? तो हमारा एडजेक्टिव है। आगे देखते हैं जेंडर ऑफ नाउन। देखिए इंग्लिश में क्या होता है और हिंदी में क्या होता है। जैसे मैस्कुलिन जेंडर हो गया पुल्लिंग, और फेमाइन जेंडर हो गया स्त्रीलिंग। ये किस में होता है? इंग्लिश में होता है। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? हिंदी में क्या है ना, दो ही जेंडर होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। लेकिन इंग्लिश में ऐसा नहीं है, इंग्लिश में तीन जेंडर होते हैं। तो हम लोग तीसरे जेंडर के ऊपर भी चलेंगे, पहले दो जेंडर को देख लेते हैं, मैस्कुलिन यानी पुल्लिंग, फेमाइन फेमिनिन यानी कि स्त्रीलिंग। तो देखिए एक बेसिक देखिए कि बॉय क्या है, गर्ल क्या है। बॉय हो गया हमारा मैस्कुलिन, ये क्या है? फेमिनिन, पुल्लिंग स्त्रीलिंग। बैचलर, बैचलर हो गया पुल्लिंग, स्पिंस्टर हो गया स्त्रीलिंग।
इसके बाद हम लोग देखते हैं फादर पुल्लिंग, मदर स्त्रीलिंग। गंडीर, ये क्या हो गया? पुल्लिंग, गूस स्त्रीलिंग। मैन सर्वेंट पुल्लिंग, मेड सर्वेंट क्या हो गया? स्त्रीलिंग। सेल्समैन क्या हो गया? पुल्लिंग। और सेल्स वीमेन क्या हो गया? स्त्रीलिंग। एम्पेरर क्या हो गया? पुल्लिंग। और इम्प्रेस क्या हो गई? स्त्रीलिंग। एक्टर पुल्लिंग, एक्ट्रेस स्त्रीलिंग। तो हिंदी में दो जेंडर होता है। हिंदी में कितने जेंडर होते हैं? दो जेंडर। संस्कृत और इंग्लिश में तीन जेंडर होते हैं, ठीक है। संस्कृत और इंग्लिश में कितने जेंडर होते हैं? तीन जेंडर, तीन जेंडर होते हैं। तो यहाँ पर देखिए, जो हिंदी स्पीकिंग पीपल्स नहीं हैं, जो हिंदी नहीं बोल सकते हैं, उनको यहीं पे बड़ी समस्या आती है। स्त्रीलिंग पुल्लिंग में हमेशा फंस जाते हैं, हमेशा उनको समझ नहीं आता कि जैसे ढक्कन स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, और इसके लिए कोई किताब भी नहीं आती जिससे ये जान सके ये स्त्रीलिंग है और ये पुल्लिंग है। तो बहुत सारा चीज़ है हिंदी में जो बहुत ऐसे ही चलता है, लेकिन इंग्लिश में ये काम बड़ा आसान है। तो चलिए उसका आसान काम को देखते हैं। जैसे एक है न्यूटर जेंडर। न्यूटर जेंडर क्या है? नाइदर मैस्कुलिन है not feminine है। न्यूटर जेंडर क्या है? ना ही मैस्कुलिन है और ना ही फेमिनिन है, ना ही ये पुल्लिंग है ना ही स्त्रीलिंग है। जैसे देखिए ऑल लिविंग थिंग्स, जैसे निर्जीव जो जितने हो गए वो क्या होंगे? न्यूट्रल जेंडर होंगे। जैसे एनिमल्स है ना, ऑल नॉन लिविंग थिंग्स जितने निर्जीव हैं और एनिमल्स, ठीक है, इंसेक्ट्स, टोडलर्स, जैसे टोडलर्स लड़का या लड़की हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन उनको ऐसे दिखाएंगे तो हम लोग क्या न्यूट्रल जेंडर के रूप में उनको उच्चारित करेंगे। ऑल अनकाउंटेबल नाउन्स, जितने अनकाउंटेबल नाउन हैं उनको क्या हम लोग इट से शो करेंगे, क्या है? न्यूट्रल जेंडर है। एग्जाम्पल देख लीजिए, जैसे कि ट्री हो गया, बॉक्स हो गया, वाटर हो गया, विंडोज़ हो गया, रोड हो गया, स्काई एक्सेट्रा, ये सब क्या है? हमारा न्यूट्रल जेंडर हो गया। जैसे काऊ है, गाय है, कौन सा हो गया? न्यूट्रल जेंडर हो गया। काऊ को कैसे बोलेंगे? It has four legs, animals में आ गया ना, तो ये क्या हो जाएगा? हमारा न्यूट्रल जेंडर हो जाएगा। जब तक कि हम स्पेशली मेल या फीमेल को स्पेसिफाई ना करें, जो एनिमल की जो जो भी चीज़ होगी वो क्या होगी? न्यूट्रल जेंडर में होगी। अब देखिए एक है उसी में कॉमन जेंडर। कॉमन जेंडर में क्या होता है? आइदर मैस्कुलिन और फेमिनिन, या तो वो पुल्लिंग होगा या तो वो स्त्रीलिंग होगा। ये क्या होता है? कॉमन जेंडर। जैसे टीचर, टीचर क्या हो सकते हैं? पुरुष भी हो सकते हैं, स्त्री भी हो सकते हैं। जब तक क्लास लेने नहीं आए हैं, उनके बारे में पता नहीं है, तो वो क्या हो सकते हैं? आ भी सकती है और आ भी सकते हैं, ये दोनों हो सकता है। तो क्या हो गया? Common gender. Collector, collector क्या हो गया?
कॉमन जेंडर हो गया, ठीक है, मेल और फीमेल दोनों। ड्राइवर्स, ये क्या हो गया? ड्राइवर्स कॉमन जेंडर हो गया, पुरुष और महिला दोनों। स्टूडेंट्स, छात्र भी हो सकते हैं, छात्रा भी। प्रिंसिपल, प्रिंसिपल क्या, स्त्री और पुरुष दोनों हो सकते हैं। ऑफिसर्स दोनों हो सकते हैं, महिला भी और पुरुष में तो क्या है? कॉमन जेंडर। क्लर्क, महिला क्लर्क भी हो सकती है, पुरुष भी तो क्या है? कॉमन जेंडर है। तो देखिए, जब तक बात केवल लड़कियों की ना हो, कॉमन जेंडर को मैस्कुलिन ही माना जाता है। एकदम इंपॉर्टेंट नोट है, एकदम इसको ध्यान दीजिए कि जब तक बात केवल लड़कियों की ना हो तब तक मैस्कुलिन जेंडर को, तब तक जो है कॉमन जेंडर को मैस्कुलिन ही माना जाता है, यानी कि पुल्लिंग ही माना जाता है। टीचर को पुल्लिंग ही माना जाएगा जब तक कि स्त्री टीचर की बात ना हो, ठीक है। अब एक एग्जाम्पल से इसको समझिए। Each participant is getting ready for his performance. तो देखिए पार्टिसिपेंट क्या हो सकते हैं, मेल भी हो सकते हैं, फीमेल भी, लेकिन यहाँ पे हमें पता नहीं है तो हमने क्या लगाया, हिज लगाया, his performance, his पुरुषवाचक पुल्लिंग लगाया। अब देखिए सेकंड देखिए, each participants of Miss India contest is getting ready for her performance. अब ये क्या हो गया, पार्टिसिपेंट्स कौन हो गया, मिस इंडिया। मिस इंडिया कौन हो सकती है, स्त्री हो सकती है। तो यहाँ पर क्या लगा दिया, हर लगाया, ठीक है। आगे देखिए एक एग्जाम्पल और लेते हैं। Each student has done his best. अब स्टूडेंट तो पुरुष और महिला दोनों हो सकती है, छात्र या छात्रा जो स्पेसिफाई नहीं है, फिर भी यहाँ पर जो है क्या लगाया, हिज लगाया। लेकिन यहाँ पर हम क्या करते हैं, each student of the girls, S में आगे एपोस्ट्रॉफी, ये देखिए आगे ये कॉमा लगाया गया है ये वाला, तो इसको हम लोग आगे इस चीज़ को ढंग से समझेंगे कि आखिर आगे क्यों लगाया, यहाँ क्यों नहीं लगाया। Each student of the girls school has done her best. अब यहाँ गर्ल्स स्पेसिफाई कर दिया ना, तो यहाँ पे क्या लग गया, हर लग गया। अगर हम लोग जेंडर को अगर नहीं बताएंगे तो कॉमन जेंडर में मैस्कुलिन ही काम करेगा। चलिए आगे बढ़ें, अब देखते हैं नाउन एंड नंबर को। तो नाउन में क्या होता है, सिंगुलर हो सकता है, प्लुरल हो, हो सकता है। तो जैसे सिंगुलर जहाँ एक की बात हो तो वहाँ पर क्या होगा, सिंगुलर। प्लुरल में क्या होगा, जहाँ एक से ज़्यादा की बात हो तो क्या होगा, प्लुरल होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है ना, हम लोग जो सिंगुलर को प्लुरल बनाते हैं तो उसमें कई सारे चीज़ों का यूज़ करते हैं। जैसे कॉमन बात करते हैं तो बॉय में एस लगा दिया तो बॉयज़ हो गया, ब्रश में यस लगा दिया तो ब्रशेस हो गया, लाइफ में ई हटा के भी ई एस लगा दिया तो क्या हो गया, लाइफ को लाइव्स बना दिया तो क्या हो गया, बहुवचन हो गया, है ना। एफ ई को हटा के भी ई एस लगा दिया। तो ये कुछ कॉमन तरीके हैं। बेबी में बेबीज़ लगा, बेबी से बेबीज़ बना दिया, है ना, क्या वाई हटाया आई ई एस लगा दिया। हाफ को हाफ्स बना दिया, ठीक है, एफ हटाया भी ई एस लगा दिया। लीफ को बहुवचन बनाने के लिए लीव्स कर दिया, L E A V E S. उसी तरह इको को बहुवचन बनाने के लिए इकोज कर दिया। प्रूफ को बहुवचन बनाने के लिए प्रूफ्स कर दिया। सेफ को हम लोग फिर वापस से बहुवचन के लिए सेव्स कर देते हैं, S H E A V E S. तो ये कुछ तरीके हैं। तो ये तो समझ में आता है कि एस लगाया, ई एस लगाया या भी ई एस लगा दिया, लेकिन कुछ ऐसे वर्ड हैं जिसमें बहुवचन में बिल्कुल अलग जो है तरीका इस्तेमाल होता है, हम लोग उनको भी देखेंगे। जैसे कि मैन है, मैन इससे बनता है मेन, मेन क्या शॉर्ट फॉर्म में उच्चारण, मैन मेन, मेन क्या है बहुवचन है। Women, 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 women ये क्या है बहुवचन है। फुट, फिट, फिट क्या है बहुवचन है। गूज, गीज, गीज क्या है बहुवचन है, गूज क्या है एक वचन है। माउस, माइस, बिल्कुल एकदम अलग वर्ड है ना, माइस, माउस और माइस, माउस माइस क्या है बहुवचन है। टूथ बहुवचन टीथ, ऑक्स बहुवचन ऑक्सेन, चाइल्ड बहुवचन चिल्ड्रेन, चिल्ड्रेंस नहीं लिखेंगे कभी भी, गलती से भी चिल्ड्रेंस नहीं लिखेंगे, चिल्ड्रेन खुद ही बहुवचन है, एस लगाते ही हमारा जो है मामला वो गलत हो जाएगा। क्या लगाएंगे यहाँ पे, सिर्फ चिल्ड्रेन, चाइल्ड, चिल्ड्रेन। अब देखिए कुछ नाउन के सिंगुलर और प्लुरल सेम होते हैं, ये खास चीज़ है, कुछ नाउन के सिंगुलर और प्लुरल सेम होते हैं। जैसे शिप, एक शिप भी होगा और शिप झुंड जो होगा ना बहुत सारा, उसको भी कई सारे शिप होंगे उसको भी शिप बोलेंगे। एक हिरण को भी डियर बोलेंगे और बहुत सारे हिरण को भी डियर ही बोलेंगे। एक भैंस को बफेलो बोलेंगे और बहुत सारे भैंस को भी बफेलो ही बोलेंगे। एक हवाई जहाज़ को एयरक्राफ्ट बोलेंगे और बहुत सारे हवाई जहाज़ को भी एयरक्राफ्ट ही बोलेंगे। एक स्पेसक्राफ्ट को स्पेसक्राफ्ट बोलेंगे और बहुत सारे स्पेसक्राफ्ट को भी स्पेसक्राफ्ट ही बोलेंगे। स्पीसीज यानी प्रजाति, एक प्रजाति को भी स्पीसीज ही बोलेंगे और बहुत सारी प्रजातियों को भी स्पीसीज ही बोलेंगे। एक कॉड को भी कॉड ही बोलेंगे, अनेक को भी। उसी तरह एक फिश को भी फिश बोलेंगे, अनेक फिश को भी फिश बोलेंगे। ऑफ स्प्रिंग यानी कि बच्चे, आपके कितने ऑफ स्प्रिंग हैं यानी कितने बाल बच्चे हैं, एक ऑफ एक को भी ऑफ स्प्रिंग बोलेंगे, चार पाँच सात जो जितने रहेंगे उसको भी ऑफ स्प्रिंग ही बोलेंगे।
एक सालमोन भी सालमोन होगा और चार पाँच सात दस बारह बीस सालमोन भी सालमोन ही होगा। तो ये है कि कुछ नाउन के सिंगुलर और प्लुरल सेम होते हैं। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब हम लोग ना कुछ कंफ्यूजिंग वर्ड्स को लेते हैं। ठीक है, कुछ कंफ्यूजिंग वर्ड्स को लेते हैं। कंफ्यूजिंग वर्ड्स में जैसे कि लाइट, लाइट का मतलब हो गया प्रकाश। जैसे नॉर्मल जो है ना हम देखते हैं जो हमारे सूर्य से आता है, ये सब क्या है, प्रकाश नॉर्मल है। लाइट्स का हो गया जिसको हम लोग जलाते हैं, जैसे ट्यूबलाइट्स है ना, जो लैंप जिसको हम लोग उजाला करने के लिए यूज़ करते हैं उसको क्या बोलेंगे, लाइट्स। क्लोथ, क्लोथ का मतलब हो गया थान का कपड़ा जो अनस्टिच्ड है, जो कि बना हुआ नहीं है, वो क्या हो गया, क्लोथ्स। और क्लोथिस वो है जो हम पहनते हैं, ठीक है, यानी जो स्टिच होकर और बन के आता है वो हो गया क्लोथिस। उसी तरह पेन, पेन का मतलब हो गया दर्द, है ना, पेन का क्या मतलब हो गया, दर्द। पेन्स का मतलब हो गया मुसीबतें, तकलीफ़ें, जो भी है। तो हम लोग क्या बोलेंगे, there is a lot of pains in my life, यानी मेरी लाइफ में बहुत सारी मुसीबतें हैं। पेन नहीं लिखेंगे, एक पेन और एक पेन्स, ये हमें समझना है, कंफ्यूजिंग वर्ड्स हैं ये। एडवाइस हो गया हमारा नाउन हो गया, और एडवाइस हमारा क्या हो गया, वर्ब हो गया। ये बेसिक है, जानते हैं इसको। वाटर, जो नॉर्मल पानी है तो वाटर हो गया। वाटर्स का मतलब हो गया वाटर बॉडी, जैसे कि सम, जैसे कि लेक, झरना, ये सब, ताल, नदी, तालाब, झरना, ये सब क्या है, वाटर्स है, ठीक है। वाटर बॉडी को वाटर्स बोलते हैं। मैनर का मतलब हो गया तरीका, और मैनर्स का मतलब हो गया अच्छी आदतें, ठीक है। तो ये दोनों क्या है, कंफ्यूजिंग वर्ड्स है, इसका बहुवचन नहीं समझना है इसको। कलर का मतलब हो गया रंग, और कलर्स का मतलब हो गया पर्सनालिटी। हम लोग एक एग्जाम्पल से भी देखेंगे। हेयर का मतलब और हेयर्स का मतलब है दोनों अलग-अलग होता है। क्या होता है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा एक बार, ठीक है, अगर आपको मालूम हो तो, नहीं तो मैं बताऊंगा ही और मैं बताता रहता हूँ। कस्टम एक डिपार्टमेंट हो गया, कस्टम्स का मतलब हो गया रीति रिवाजें, दोनों को मिक्स नहीं करेंगे लिखने में। गुड्स जो गुड हो गया वो एडजेक्टिव में आ गया, अच्छा, अच्छाई वगैरह। गुड्स का मतलब होता है सामान, है ना, goods and services, good and service नहीं लिख देंगे कभी भी, है ना। क्या होगा, गुड्स, हमेशा क्या होगा, गुड्स, गुड्स का मतलब सामान जो एक देश दूसरे देश में भेजता है ना वो। ये कुछ कंफ्यूजिंग वर्ड्स थे, ऐसे वर्ड्स हम लोग बार-बार देखेंगे, लगातार देखेंगे। चलिए आगे चलते हैं, एग्जाम्पल देखते हैं। People change their colour very often. अब यहाँ पर देखिए ये गलत हो गया, अभी अभी हमने देखा है कलर तो क्या होगा, एक रंग होगा, कलर्स जो होगा वो पर्सनालिटी को वो करेगा, तो रिप्लेस करना है कलर को किससे, कलर्स से, ठीक है। कलर का C L O U R भी लिख सकते हैं, C O L O R S भी लिख सकते हैं, कंफ्यूज नहीं होना है। एक अमेरिकन इंग्लिश है, एक ब्रिटिश इंग्लिश है, बस यही फ़र्क है, आराम से लिखिए, कोई गलती नहीं है। तो ये क्या होगा, यहाँ पे कलर नहीं होगा, कलर्स होगा।
अब ये देखिए, I need an advice from you, ठीक है। अब I need an advice from you, इसमें क्या है, इसमें क्या करना है, हमें एडवाइस को एडवाइस से इंटरचेंज कर देना है, सिंपल है। It took pains to me to reach this level, एकदम बिल्कुल सही है, ठीक है। It take, it took pains to me to reach this level, है ना, पेन्स एकदम सही वर्ड है, अभी अभी हम, हमने इसको देखा है। आगे देखिए, पहला, पहला इन नाउन्स का प्रयोग केवल प्लूरल फॉर्म में ही किया जाता है। ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो दो सेम पार्ट से मिलकर बने हों उनके साथ क्या होता है, हमेशा प्लूरल फॉर्म में ही यूज होता है। कुछ नाउन्स हैं जो हमेशा प्लूरल ही होते हैं, उनको हम लोग देखते हैं। जैसे कि सीजर्स, सीजर्स में कैंची हम लोग देखते हैं ना, इस तरह का कैंची होता है, दो पार्ट से मिलकर बना होता है, तो क्या होगा, सीजर्स। स्पेक्टल्स, स्पेक्टर, स्पेक्टिकल्स, ये क्या होता है, दो से मिलके बना होता है। ग्लासेस दो से बन के होता है। टोंग्स सरौता दो से मिलके बना है ना, तो ये क्या होगा, हमेशा प्लूरल होगा। इसी तरह देखते हैं पिंसर्स, दो, दो से, तो ये क्या होगा, हमेशा क्या होगा, बहुवचन जैसा लिखा जाता है। इन नाउन्स का प्रयोग केवल प्लूरल फॉर्म में ही किया जाता है। ऐसे इंस्ट्रूमेंट जो दो सेम पार्ट से मिलकर बने हैं। हो गया। अब हम लोग एग्जाम्पल्स देखेंगे। These are my scissors, कई सारे कैंची की बात नहीं हो रही है। These are my scissors, these are my spectacles, ठीक है। Those glasses are in vogue, vogue क्या हो जाएगा, ट्रेंड, जो ट्रेंड में होता है ना, जो चलन में होता है, उसको लिखते हैं vogue. Those glasses are in vogue, देखा आपने कितना आसान है, ये सब क्या लिखा गया है, बहुवचन जैसा लिखा गया है। अब देखिए आर्टिकल्स ऑफ ड्रेस, जैसे trousers, pants, shorts, jeans, pyjamas, ये सब जो है ना बहुवचन में ही लिखा जाता है। जैसे कि ट्राउज़र है, ट्राउजर्स नहीं, ट्राउज़र नहीं बोला जाता, ट्राउज़र्स बोला जाता है। अब पता नहीं लोग पैंट पैंट क्यों करते रहते हैं, जबकि सही वर्ड है पैंट्स। तो अभी जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, अभी से जो है अपनी जीवा को सुधार लेंगे। जो हम लोग लिखेंगे वही हम लोग बोलेंगे भी, ये नहीं कि लिखते लिख कुछ और रहे हैं, बोल कुछ और रहे हैं। मैंने हमेशा छात्रों को समझाया है कि अपनी भाषा को परिष्कृत रखिए, अच्छा रखिए बना करके, दोनों अलग-अलग मत कीजिए। यही एक चीज़ है जिसके कारण मैं बच्चों से हमेशा अपील करता हूँ कि अपनी भाषा को सुधारिए हमेशा, बोलने में भी और लिखने में भी। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग।
एग्जाम्पल देखते हैं। These pants are loose, क्या है पैंट्स, क्या है पैंट्स, एक वचन में होगा ही नहीं, पैंट नहीं होगा, हमेशा होगा pants. I like these trousers, क्या होगा, एक ट्राउज़र नहीं होगा, हमेशा ट्राउज़र नहीं होगा, हमेशा एस लगा रहेगा। कुछ और नाउन को देखते हैं, सर्टेन अदर नाउन को देखते हैं। I thank you, तो है ना, I thank you में thank क्या है हमारा, वर्ब हो गया। I thank you में क्या हो गया, thank हमारा वर्ब हो गया। लेकिन thanks, assets, premises, alms, alms, है ना, एल्म्स का मतलब होता है दान और भिक्षा होता है, प्रीमिसेस का मतलब परिसर हो गया, एसेट मतलब हम लोग जानते हैं जमा पूंजी, नाउन thanks क्या हो गया, नाउन हो गया। ऑर्डर्स क्या हो गया हमारा, ऑर्डर्स का मतलब हो गया नाउन हो गया ऑर्डर्स, ये आदेश हो गया, और ऑर्डर मतलब हो गया आदेश देना, ये क्या वर्ब हो गया। एस्थेटिक्स एक सब्जेक्ट है जो हमेशा एस्थेटिक्स इसी तरह लिखा जाता है बहुवचन में ही। क्रेडेंशियल्स जो होगा, ये क्रेडेंशियल का मतलब होता है परिचय, परिचय पत्र वगैरह, ये हमेशा क्या होगा, बहुवचन में होगा। तो हम लोग एग्जाम्पल के जरिए इसको समझते हैं। It should be mandatory for ministers to declare their assets. Asset कभी भी अकेला नहीं होगा, हमेशा क्या होगा, एसेट्स, ठीक है, यही इसका सही है। Show me your, show me your credentials. अगर कभी गाड़ी चलाते हुए पकड़े गए और पुलिस वाले ने पकड़ लिया पहले, तो खास करके यशराज को पकड़ लिया, तो बोलेगा ना भाई पापा की गाड़ी चला रहे हो, किसकी गाड़ी है, बोला मेरे लाइसेंस है, लाइसेंस से पहले पूछेंगे पहले अपना जो है ना परिचय पत्र दिखाओ। तो परिचय पत्र क्या होगा, क्रेडेंशियल्स हमेशा क्या होगा, बहुवचन में होगा कि अपना आधार दिखाओ, पैन दिखाओ, वोटर आईडी कार्ड दिखाओ, ठीक है। उसी तरह आ, एल्म्स, एम्स मतलब क्या हो गया हमारा, दान भीख वगैरह हो गया, दान भिक्षा वगैरह हो गया। तो alms were distributed to the beggars, ये क्या हो गया, बहुवचन में, ठीक है, बहुवचन में लिखा जाता है। You can't smoke in these premises, है ना, प्रीमाइस नहीं होगा, प्रीमिसेस होगा। You can't smoke in these premises. Statistics is an interesting subject. Statistics are suggesting otherwise. Orders have been issued for his transfer but he has not received them so far. Order नहीं होगा, ऑर्डर्स होगा। अगर यहाँ पे ऑर्डर लिख देते तो हैज़ बीन कर देते for his transfer but he has not received, received it so far, ये पूरा चेंज हो जाता, देम वर्ड हट जाता। लेकिन ऑर्डर्स कहाँ लिखा जाता है हमेशा, ऑर्डर अकेला नहीं लिखा जाता, ऑर्डर्स लिखा जाता है। ये क्या है, बिल्कुल सही है।
अब देखिए, कुछ ऐसे नाउन हो, होती है जो लिखी प्लुरल फॉर्म में जाती है पर सिंगुलर होती है। जैसे सब्जेक्ट्स हो गया, जैसे मैथमेटिक्स, इकोनॉमिक्स, सिविक्स, ये सब क्या है हमारा प्लुरल फॉर्म में लिखी जाती है, लेकिन क्या है, सिंगुलर है। अब बात करते हैं डिजीज़ की। तो डिजीज़ जो होता है वो लिखा कैसे जाता है, जैसे मीजल्स हो गया, मम्प्स हो गया, रिकेट्स हो गया, एक्सेट्रा, ये सब हो गया। तो ये सब क्या है, ये सब लिखी तो प्लुरल फॉर्म में जा रही है, है ना, लेकिन ये क्या हो लिखे है, लेकिन ये है सिंगुलर। जैसे डायबिटीज़, डायबिटीज़ क्या है, सिंगुलर है, लेकिन लगता जो है प्लुरल जैसा है। जैसे गेम्स हो गया, कई सारे गेम्स हैं, जैसे बिलियर्ड्स, ये क्या है, सिंगुलर है, लेकिन लिखा प्लुरल जैसा है। डॉट्स, डॉट्स का ये लगता तो है क्या प्लुरल जैसा, लेकिन क्या है ये सिंगुलर है। जिम्नास्टिक्स, जिम्नास्टिक्स क्या है, लगता तो प्लुरल जैसा है, लेकिन क्या है ये सिंगुलर है। इनिंग्स, इनिंग्स क्या है, लगता प्लुरल जैसा है, लेकिन क्या है, सिंगुलर है। समन्स, समन्स, समन्स को हिंदी में समन बोलते हैं, लेकिन इंग्लिश में इसको लिखा जाता है समन्स, ठीक है, ये है सिंगुलर। सीरीज, सीरीज क्या है, सिंगुलर है, लगता है प्लुरल जैसा है। इसके बाद हम लोग देखते हैं मीन्स, मीन्स का मतलब था वेल्थ, ये क्या है, लगता है प्लुरल जैसा, लेकिन लिखा जाता है सिंगुलर में। अब आगे का देखते हैं, एग्जाम्पल्स कुछ देखते हैं। What a great innings, ठीक है, इनिंग्स क्या है, सिंगुलर है, इसलिए ए लगा है यहाँ। What a great innings, ठीक है, एकदम ध्यान रखिए। Summons has been sent by the court, summons क्या है हमारा, सिंगुलर है, इसलिए यहाँ पे क्या लगाया हमने, सिंगुलर वर्ब लगाया। हैज बीन क्या हमारा, सिंगुलर वर्ब है। Summers, summons has been sent by the court, summons क्या है हमारा, सिंगुलर वर्ब है। These pledges are a means to avoid prosecution, these pledges क्या है हमारा, बहुवचन जैसा है लेकिन सिंगुलर में है, आर लगेगा। Are a means to avoid prosecution, ठीक है। तो यहाँ हमने कुछ को देखा है, अगर कोई चीज़ छूट गया हो या कोई समझ में नहीं आए तो दोबारा इसको जो है आ, मुझे बताना है ताकि मैं इसको दोबारा फ्रेश तरीके से चलूँ। तो ये जो है ना पूरा इंग्लिश का कोर्स यहाँ पर मिलेगा बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। कोई चीज़ अभी समझ में नहीं आ रही है तो अगले बार में अच्छे तरीके से समझेंगे उस चीज़ को। अभी क्या है, मेरे पास लोगों का और तैयार करने वाले कंटेंट लोगों का अभाव है और समय का भी काफ़ी अभाव रहता है। बहुत व्यस्तता के कारण मैं अभी अपने नोटबुक से सीधा पढ़ा रहा हूँ, तो जैसे जैसे समय गुजरेगा इसमें एआई और बाकी चीज़ों का मैं इसमें इंटरफेयर करता हुआ मैं और अच्छा और अच्छा चीज़ करता जाऊँगा, ठीक है। तो जब तक जो मेरे पास है वही मैं सब लोगों को दे रहा हूँ, लेकिन मेरा एकदम वादा है सब लोगों से, एकदम लेटेस्ट टेक्नोलॉजी और लेटेस्ट नॉलेज मैं सबके साथ शेयर करूँगा, पूरे रूरल एरिया के साथ में। हर बच्चा जो है उसको मैं हर तरीके से स्मार्ट बना दूँगा, इंग्लिश ग्रामर में, इंग्लिश स्पोकन में, और जो भी बेस्ट है ना उसके तरीके से। और यकीन मानना है सब लोगों को कि जिस तरह से हमने बाहर में बहुत सारे चमत्कार किए, उसी तरीके से यहाँ पर भी है ना एकदम युद्ध स्तर पे काम करेंगे और इतना बढ़िया चमत्कार करेंगे ना, एकदम निकाल देंगे सब लोगों को बहुत अच्छी जगह पे। तो चलिए मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। नाउन का पार्ट टू भी लेकर के आना है, तो मुझे लगातार उसमें काम करना होगा। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद, धन्यवाद। नाउन चैप्टर का ये पार्ट टू है और यहाँ हम लोग कंपाउंड नाउन से शुरुआत करेंगे। तो देखिए कंपाउंड नाउन क्या होते हैं। वैसे नाउन जो दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बनी होती है कंपाउंड नाउन कहलाती है, ठीक है। जिसमें कि क्या होते हैं, दो या दो से अधिक शब्द होते हैं। तो देखिए सबसे पहले एक वर्ड देखते हैं, ब्रदर इन लॉ, ठीक है। ब्रदर इन लॉ को अगर प्लुरल फॉर्म में लिखना हो तो हम लोग लिखेंगे ब्रदर्स इन लॉ, इसलिए क्योंकि यहाँ पे जो मेन ब्रदर इन लॉज नहीं लिखेंगे, एस नहीं लगाएँगे, इसलिए क्योंकि मेन पार्ट क्या है तो ब्रदर है, मुख्य हिस्सा क्या है ब्रदर है, इसलिए यहाँ पे एस लगेगा। चलिए यहाँ लगेगा ब्रदर्स इन लॉ अगर इसको प्लुरल बनाना हो तो। इसी तरह हम लोग देखते हैं कि रनर्स अप, मेन क्या है रनर, तो ये क्या हो जाएगा रनर्स अप, रनर्स अप होगा ये। अब देखिए फिर हम लोग देखते हैं कि लुकर ऑन है, इसमें अगर एस लगाना हो तो ऑन्स नहीं करेंगे, क्या करेंगे लुकर्स ऑन। उसी तरह देखिए अब यहाँ पर वाइस एडमिरल में मुख्य कौन सा हिस्सा है, तो वाइस नहीं है, ये कौन सा एडमिरल है, तो बहुवचन बना तो, बनाना हो तो क्या हो जाएगा वाइस एडमिरल्स। उस तरह काउंट मटेरियल्स को हम, कोर्ट मार्शल को हम लोग क्या लिखेंगे courts martial. Commander in chief में क्या मुख्य हिस्सा क्या है कमांडर, तो कमांडर्स इन चीफ। तो यही हमारा हो गया कंपाउंड नाउन, जिसमें कि जो मुख्य हिस्सा होता है वो डोमिनेट करता है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, जैसे नाउन को देखते हैं। नाउन में हम लोग देखते हैं कैटेगरी वाइज में तो दो नाउन आता है, काउंटा काउंटेबल और एक होता है अनकाउंटेबल, ठीक है। काउंटेबल नाउन में हो गया हमारा कॉमन नाउन, जिसको जातिवाचक संख्या बोल सकते हैं, जातिवाचक संज्ञा, प्रॉपर नाउन और कलेक्टिव नाउन को हम लोग समूहवाचक संज्ञा बोल सकते हैं।
फिर अनकाउंटा अनकाउंटेबल नाउन में हम लोग देखते हैं मटेरियल नाउन को और एब्स्ट्रैक्ट नाउन को, ठीक है। थोड़ा जहाँ ज़रूरत पड़ेगी वहाँ उसकी व्याख्या भी हम लोग देखते चलेंगे। तो देखिए कॉमन नाउन में जो हमारा जो है ये है फ्रूट, एकदम कॉमन नाउन है। कौन सा फल? कोई सा भी फल। पेन, कलम, सिटी, कोई सा भी city, man, boy, company, fruit. ये ये फ्रू ये किसमें हो गया? कॉमन नाउन का हिस्सा हो गया। प्रॉपर नाउन क्या होता है? एकदम स्पेसिफिक होता है। प्रॉपर नाउन में क्या हो गया? जैसे एप्पल है ना, क्या हो गया? स्पेसिफिक हो गया ना। फल में कौन सा? एप्पल। कलम में कौन सा हो गया? पार्कर। पेन पहले था कॉमन में, अब क्या गया? Special Parker pen. City था तो सिटी में कौन सा हो गया? इंदौर, ठीक है। मैन था तो मैन कौन सा हो गया? राघव। कंपनी था तो कंपनी कौन सा? इन्फोसिस। और फल कौन सा? तो ग्रेप। तो इस तरह से हम लोग देखते हैं कि प्रॉपर नाउन में क्या हो गया? स्पेसिफिक हो गया। फिर हम लोग देखते हैं कलेक्टिव नाउन। कलेक्टिव नाउन में क्या होता है? तो ग्रुप का स्पेसिफिक नेम होता है, जैसे हर्ड यानी झुंड, क्रू, कुछ लोगों का जो है ना हिस्सा जो नाव खेलने वाले क्रू, जेंट्री जो ग्रामीण हो गए ना, पिजेंट्री, बंच यानी गुच्छा, ठीक है। जैसे कॉमन नाउन हो गया फ्रूट, इसके बाद प्रॉपर नाउन हो गया ग्रेप्स, और जो अंगूर का जो गुच्छा हो गया ना कलेक्टिव नाउन, उसको बोलेंगे बंच। तो ये हमने देखा इसको। फिर आगे देखते हैं मटेरियल नाउन। मटेरियल नाउन में कौन सा होगा? तो हम लोग देखेंगे जो अनकाउंटेबल नाउन होता है, जैसे कि गोल्ड, वाटर, राइस, ऑयल, ये सब क्या है? मटेरियल नाउन हो गया। अब एब्स्ट्रैक्ट नाउन को हम लोग भाववाचक संज्ञा बोल सकते हैं, जैसे happiness, anger, smartness, sadness, qualities और स्टेजेस। तो ये हमने देखा इस चीज़ को। अब मुझसे एक बात बताइए कि इंक या ब्लैक इंक जो है वो कौन-कौन से नाउन में होगा? इंक जो है वो क्या होगा और ब्लैक इंक क्या होगा? चलिए ये मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि अगर इंक लें और ब्लैक इंक लें तो हम लोग क्या उसको लेंगे। वैसे अगर कुछ भी बताना होगा तो मैं पिंड मैसेज में बता दूंगा, जो पिंड मैसेज होगा उसमें बताऊंगा, और किसी किस्म की कोई एरर आ गई हो तो वो भी मैं मैसेज में बता दूंगा, जो अपना जो पिंड मैसेज है नीचे में उसमें बता दूंगा। अब देखते हैं अनकाउंटेबल नाउन्स को। तो अनकाउंटेबल नाउन्स का ना कोई प्लूरल फॉर्म होता है और ना ही इसके आगे ए या एन इनडेफिनिट आर्टिकल्स का यूज़ किया जाता है। ए या एन का मतलब वन होता है, ठीक है। तो अनकाउंटेबल नाउन के आगे ना कोई प्लुरल फॉर्म होता है, न ही इनके आगे ए या एन इंडेफिनिट आर्टिकल्स का यूज़ किया जाता है। एग्जाम्पल की सहायता से समझेंगे हम लोग इसको। जैसे Swapna left her city in search of an employment, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो गया, एन, एन को हम लोग क्या करेंगे, हटा देंगे, तो ये एन अब यहाँ नहीं रहेगा। Swapna left her city in search of employment, N नहीं होगा, एन को क्या करेंगे, ड्रॉप करेंगे। आगे देखें, she has been learning English for a year now, she is yet to learn the alphabets. अब देखिए यहाँ पे क्या अल्फ़ाबेट्स क्या गलत वर्ड है। अल्फ़ाबेट होता है ए से लेके जेड तक। ए बी सी डी अगर हम लोग बोलते हैं तो ए बी सी डी क्या होते हैं, लेटर्स होते हैं। तो यहाँ पर क्या हम देख रहे हैं कि अल्फ़ाबेट्स हमारा गलत वर्ड हो गया, तो इसको अल्फ़ाबेट्स को हम लोग हटा देंगे किससे, अल्फ़ाबेट से। अल्फ़ाबेट का मतलब हो गया वर्णमाला के सभी अक्षर ए से लेके जेड तक। देखिए some commonly used uncountable nouns, कुछ जो अनकाउंटेबल नाउन है जो कॉमनली यूज किए जाते हैं उसको हम लोग देखते हैं। तो ये क्या है, एडवाइस, ठीक है, ये है advice, information, equipment, hair, luggage, baggage, business, work, word, mischief, scenery, vacation, employment, alphabet, poetry, furniture, suffering, sufferings, surroundings, etcetera. ये क्या है, अनकाउंटेबल नाउन्स हैं जिनको इसी फॉर्म में लिखा जाता है। देखिए एक वर्ड आता है पोएम, पो, पोएम, पोएम नहीं, poem, poem, पो M, poem, P O E M जो लिखते हैं ना, पी ओ ई एम, दरअसल इसको बोलते हैं पोएम, ई हटा दीजिए, पोएम, पो एम, पोएम, इस तरह से इसका उच्चारण होता है। तो पोएम में पोएम्स हो सकता है, ठीक है, लेकिन पोएट्रीज नहीं होगी या पोएट्रीज नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए इन सारे वर्ड्स को आप ध्यान से देख लीजिए। ये क्या है, some commonly used uncountable nouns. Exam में इन्हीं सबसे प्रश्न जो है सीधा डायरेक्ट बनता है। एग्जाम्पल की सहायता से समझेंगे। I need an advice from you, तो एन जो है ना इसको हटा देना है। I need advice from you. I have some important informations to tell you. अब यहाँ पे फिर गलत वर्ड हो गया ना, इंफॉर्मेशंस, तो हम लोग इंफॉर्मेशंस को हटा के एस हटा देंगे यहाँ पे। I have some important information to tell you. अगर नहीं समझ में आ रहा हो तो जस्ट पीछे कर लीजिए, थोड़ा सा बैक करके हल्का सा देख लीजिए, समझ में आने लगेगा ये।
We need some more equipments for the lab. अब यहाँ पे इक्विपमेंट्स नहीं होगा, क्या होगा? इक्विपमेंट। ये तो we need some more equipment for the lab. She has grey hairs. देखिए यहाँ पे हेयर नहीं, हेयर्स नहीं होगा, क्या होगा? हेयर होगा। जो भी बाल है ना, बाल वो क्या किसमें आते हैं? हेयर में आते हैं। तो कोई भी आदमी का जो बालों का जो गुच्छा होगा, झुंड क्या होगा? बाल है। लेकिन मान लीजिए कि आप झाड़ू लगाते समय आपके पास चार जो है हेयर निकल आए, चार बाल निकल आया आपके पास, तो उसको अब आपके पास स्पेसिफिक नंबर है तो उसको वैसे कंडीशन में लिख सकते हैं फोर हेयर, फाइव हेयर। लेकिन जो सर के बाल है ना, उसको क्या लिखेंगे? हेयर लिखेंगे। She has grey hair, hairs नहीं होगा यहाँ। I gave my words word to her, तो ये सही है। वर्ड्स थोड़ी देते हैं, वर्ड देते हैं अपने। I gave my word to her, सही है। She is still learning the alphabets, अब यहाँ पे गलत वर्ड है, अभी अभी हमने देखा है अल्फ़ाबेट होगा, ठीक है। ए से जेड तक तो अल्फ़ाबेट ही होता है, अल्फ़ाबेट्स जो लिखेंगे वो क्या होगा? रॉन्ग होगा। I love poetries of William Wordsworth, अब यहाँ पे भी गलत है, अभी अभी बताया था हमने, क्या होगा? Poetry. I love poetry of William Wordsworth. Her vacations are going on, ये भी गलत वर्ड है, क्या होगा? Her vacation are going on. चलिए एक और हम लोग देखते हैं बेसिकली कि जैसे कि आप मकान में जो ईंट लगी हुई होती है तो ब्रिक्स नहीं बोलेंगे, ब्रिक बोलेंगे। लेकिन किसी कारण से अगर स्पेसिफिक नंबर दिया जा गया है, जैसे एक हज़ार ब्रिक्स, टेन ब्रिक्स, तो वहाँ पे ब्रिक्स बोलेंगे। मान लीजिए किसी कारण से आपके हाथ से कोई ईंट है वो फिसल के नीचे गिर गई और उसके टुकड़े हो गए, तो हम लोग क्या बोलेंगे? क्लीन these BRICS, ठीक है। तो वहाँ पे हम लोग क्या ब्रिक्स लिखेंगे, लेकिन एक बिल्डिंग में जो कलेक्टिव फॉर्म में जो हम यूज़ करेंगे तो वहाँ पे ब्रिक का ही यूज़ करेंगे। तो देखिए इन कलेक्टिव नाइन, अगला चौथा रूल्स देखेंगे। इन कलेक्टिव नाउन्स को प्लुरल फॉर्म में ही यूज किया जाता है, जैसे जेंट्री। जेंट्री कौन होते हैं? जो एलाइट क्लास के पीपल होते हैं उनको बोलते हैं जेंट्री। पुलिस, कैटल, पीजेंट्री का मतलब जो ग्रामीण लोग होते हैं उनको पीजेंट, पीजेंट्री, उनको पीजेंट्री होते हैं वो। क्लर्जी, पीपुल, ये सब जो है किसमें होता है? कलेक्टिव नाउन है जो प्लुरल फॉर्म में यूज किए जाते हैं। एग्जाम्पल देखिए, the police are coming, is नहीं होगा, ठीक है, the police, polices नहीं होगा, the police are coming.
The clergy organised this function, ठीक है, organised this function. Gentry are always respected in the society, ठीक है, ऑलवेज नहीं पढ़ते हैं, ऑलवेज पढ़ते हैं, ये अलग कहानी है इसके पीछे में। Gentry are always respected in the society. अगला रूल देखिए कि एक ही कॉलेक्टिव नाउन को सिंगुलर और प्लुरल दोनों तरह से ट्रीट किया जा सकता है, ठीक है। एक ही कॉलेक्टिव नाउन को हम लोग सिंगुलर और प्लुरल दोनों तरह से ट्रीट कर सकते हैं। कैसे? The committee is unanimous on this issue. अब पूरी कमिटी एक यूनिट बन के कोई फैसला ले रही है, तो वैसे वैसे कंडीशन में यूनेनिमस का मतलब हो गया सर्वसम्मति। The committee is unanimous on this issue, तो क्या हो गया, इज लगा वहाँ पर क्योंकि ये हो गया सिंगुलर। अगला देखते हैं, the committee are divided on this issues. The committee are, यहाँ पे आर इसलिए लगा क्योंकि कमिटी जो है ना कई सारे छोटे टुकड़े में बटी हुई है, तो क्या हो गया यहाँ पे बहुवचन हो गया तो आर लग गया। The committee are divided on this issue. एक और एग्जाम्पल लेते हैं, the audience was spell bound, है ना, स्पेल बाउंड मतलब मंत्र, मंत्रमुग्ध। सारे जो ऑडियंस थे वो सब क्या हो गए, सब के सब मंत्रमुग्ध हो गए, तो क्या हो गया, सिंगुलर हो गया। The audience where band, अब सारे ऑडियंस तो बैंड, बैंड नहीं होंगे, कुछ दो चार दस बारह बीस वाले बैंड हो जाएँगे, तो वहाँ पे हमारा बहुवचन लिख जाए लग जाएगा, the audience were banned. The team are changing clothes, the team are changing clothes. देखिए जब टीम, टीम खेलती है ना तो एक यूनिट हो जाती है, तो टीम is होगा, लेकिन यहाँ पे टीम अपने अपने टीम के सदस्य अपने अपने कपड़े बदल रहे हैं तो टीम are हो जाएगा यहाँ पे। The team is playing well those these days या those days, ठीक है। जब पूरी टीम एक साथ खेलेगी तो क्या हो जाएगा हमारे पास, सिंगुलर में आ जाएगा ये टीम, एक यूनिट बन जाएगा। आगे हम लोग देखते हैं counting units, pair, dozens, score, hundred के बाद यदि नंबर आए तो यूनिट हमेशा सिंगुलर फॉर्म में लिखी जाती है, ठीक है, यही होता है ना। काउंटिंग यूनिट्स यानी पेयर में डजन, स्कोर, हंड्रेड आदि के बाद यदि नंबर आए तो यूनिट हमेशा सिंगुलर फॉर्म में लिखी जाती है। जैसे देखें एग्जाम्पल में, my friend bought dozens of eggs, ठीक है। अब क्या है यहाँ पर, सही है ये मामला, सही है। My friend bought dozens of eggs, सही है? बताइए। अभी हमने क्या देखा कि पेयर डजन स्कोर्स हंड्रेड के बाद यदि नंबर आए तो यूनिट हमेशा किसमें होती है? सिंगुलर में होती है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ आया क्या? My friend bought dozens of eggs, क्या होगा बताइए? ये सही होगा या ये सही होगा? My friend bought two dozen eggs, कौन सा सही होगा? आगे बढ़ें। I have thousands of rupees, ये सही है या ये वाला सही है? I have a thousand rupee note. आप ऊपर जाइए और वहाँ से आप देखिए कौन सा सही है। I have a two thousand rupee note, ठीक है, या ये है I have five two thousand rupees notes. तो बताइए कौन कौन से सही हैं? मुझे तो ये सारे सही लग रहे हैं। आप इसके अकॉर्डिंग जो है कैलकुलेट करिए और चलिए बताइए। इतना अंग्रेजी तो आप जान ही गए होंगे चालीस पैंतालीस मिनट पढ़ने के बाद। आगे बढ़े हम लोग। केसेस ऑफ नाउन, इसमें देखिए एक होता है हमारा नॉमिनेटिव केस और दूसरा होता है ऑब्जेक्टिव केस। तो इसको प्रोनाउन वाले में हम लोग जो है ना डिटेल से पढ़ेंगे। यहाँ काम लायक देख लेते हैं। जैसे कि इंग्लिश में क्या होता है, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट का बहुत खेल होता है। सब्जेक्ट वो होता है जो काम करता है किसके ऊपर में, ऑब्जेक्ट के ऊपर में। तो स्वप्ना टीचेज मैथिली, ठीक है, सब्जेक्ट है ये ऑब्जेक्ट है। और Maithili knows how to ride a bike, ride a bike, ठीक है। तो इन सब चीज़ों की व्याख्या हम लोग जो है थोड़ा सा अगली क्लास, एक दो क्लास के बाद हम लोग तरीके से करेंगे। यहाँ अगर बता दिया तो थोड़ा एक्स्ट्रा कन्फ्यूजन फैलेगा। तो प्रोनाउन का जो चैप्टर आएगा ना वहाँ पे मैं बताऊँगा, और किसी व्यक्ति को अगर ज़्यादा जल्दी हो तो उनको पहले भी बता दूँगा, लेकिन एज यूजुअल जो है हम अपनी गति से चलेंगे। अब देखिए पोसेसिव केस। पोसेसिव केस क्या होता है? पोसेशन का मतलब क्या होता है? ऑनरशिप। जब किसी चीज़ पर ऑथोरिटी या ऑनरशिप दिखानी हो तो पोसेसिव केस का यूज़ किया जाता है। जैसे राज अम्ब्रेला, राजू का छाता, शेक्सपियर्स प्ले, शेक्सपियर का नाटक, ए वीक्स हॉलीडे, एक सप्ताह की छुट्टी, ए मदर्स लव, माँ का प्यार। ठीक है, पोसेसिव केस आ गया ध्यान में। यदि कोई वर्ड एस के साथ, एस के साथ साउंड के साथ इंड होती है, यदि कोई वर्ड एस के साउंड के साथ इंड होती है तो उसके आगे केवल एपोस्ट्रॉफी यूज़ किया जाता है, एस नहीं। ठीक है, ये रूल है, एपोस्ट्रॉफी यूज़ किया जाता है क्या, एस नहीं। तो चलिए अब यहाँ पर देखिए, बॉयज़ हॉस्टल, अब यहाँ पर तो लगा एक, एक लड़के का तो हॉस्टल होगा नहीं, बहुत सारे लड़के होंगे, तो क्या होगा, बॉयज़ यहाँ पे स्कूल, बॉयज़ स्कूल, एक बॉय का तो होगा नहीं, तो ये रॉन्ग है। ये क्या होगा, बॉयज़ एस के बाद लगेगा स्कूल। फॉर जीसस सेक, ये भी गलत होगा, सही क्या होगा, फॉर जीसस यहाँ पे लगेगा सेक। गर्ल्स कॉलेज, एक गर्ल का तो कॉलेज होगा नहीं, तो क्या होगा, गर्ल्स कॉलेज। रॉस बुक, ये नहीं, गलत होगा, ये क्या होगा, रॉस, यहाँ एपोस्ट्रॉफी लगेगा बुक। फॉर कंसाइंसेस सेक, ये भी गलत होगा, क्या होगा, फॉर कंसाइन सेक। आगे देखिए, डबल एपोस्ट्रॉफी का यूज नहीं किया जाता है कब, जैसे दो बार ऑथोरिटी दिखानी हो तो राज फादर्स कार, ऐसा नहीं होगा, क्या सही होगा, कार ऑफ राज फादर, ये सही होगा। भूटान्स पीएम्स विजिट, ये भी गलत होगा, पीएम ऑफ भूटान्स विजिट, ये सही होगा। अब देखिए, ज्वाइंट पोसेशन के केस में एपोस्ट्रॉफी एस केवल बाद वाली नाउन के साथ यूज किया जाता है। जैसे देखिए एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं, Himesh's and Anu Malik's songs are very popular. बताइए सही है क्या? बिल्कुल नहीं सही है। किसके क्या होगा, Himesh's and Anu Malik's songs are very popular, सही है क्या? केवल बाद वाली नाउन के साथ यूज किया जाता है, किसमें, जिसमें ज्वाइंट पोसेशन हो। अगला देखिए, Vishal's and Shakespeare songs are very popular, सही कर लीजिएगा इसको। भाई जो रूल्स दिया गया है उस रूल के अकॉर्डिंग हमें क्या है इसको सही करना है, कर लेंगे इसको सही। आगे बढ़े, एपोस्ट्रॉफी एस का यूज़ केवल लिविंग थिंग्स के लिए किया जाता है, अगर कोई जीवित वस्तु है उसी के लिए करेंगे। जैसे द टेबल्स लेग लिखेंगे तो गलत हो जाएगा, the leg of the table लिखेंगे, ये हमारा राइट होगा। द हाउस रूफ ये लिखेंगे तो हमारा गलत हो जाएगा, क्या लिखेंगे, the roof of the house. Exception भी है कि देखिए अगर in case of time space weight and personification, personification का मतलब होगा मानवीयकरण, कि अगर in case of time space weight and personification हमारी जो इसमें जो कुछ वैल्यू चेंज हो जाती है। जैसे देखें एग्जाम्पल्स में ए मिनट्स टाइम, ये सही है। किसमें, क्यों? क्योंकि इसमें टाइम का बोध होता है ना। ए पाउंड्स वेट, ये भी हमारा सही है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसमें हमने किसका, वेट का इस्तेमाल किया है। A stones throws away distance, मतलब कि मेरी घर से बसंती का घर कितना दूर है, एक पत्थर फेंकने इतनी दूर है। तो क्या हुआ, a stones throw away distance, तो ये क्या दूरी को दिखा रहा है, ठीक है। तो ये क्या होगा, स्टोन के साथ एस लग जाएगा। हार्ट्स आइज, यानी कि अपने दिल की आँखों से, तो यहाँ पर भी क्या होगा, पर्सोनिफिकेशन हो गया ना, मतलब मानवीकरण हो गया, तो ये हार्ट्स आइज जो है वो सही रहेगा। अब आगे हम लोग देखें कि यदि someone, anyone, everyone, nobody के साथ इल्स आता है तो एपोस्ट्रॉफी एस इल्स के साथ आता है। ये सब क्या है, इनडिफिनिट है, कोई डिफिनिट नहीं है। तो यदि someone, anyone, everyone, nobody के साथ इल्स आता है तो एपोस्ट्रॉफी एस इल्स के साथ आता है। देखते हैं एग्जाम्पल देखते हैं। समवंस इल्स, समवंस इल्स गलत हो जाएगा। समवन एल्सेस कीज, ठीक है, सही है ये। एवरीबॉडीज एल्स गलत हो जाएगा। एवरीबॉडी एल्सेस वर्क, ये सही होगा। अब यहाँ पे नोट करने की बात क्या है, वन ऑफ के बाद हमेशा प्लुरल नाउन का यूज़ किया जाता है। क्या किया जाता है, प्लुरल नाउन का। किसके बाद, वन ऑफ के बाद हमेशा प्लुरल नाउन का यूज़ किया जाता है। अब एग्जाम्पल देखते हैं। Subhi is one of my best friends, ठीक है, सही है ये। अब एक दोस्त तो, एक दोस्त में तो स्पेशल है नहीं, कई दोस्तों में स्पेशल है, तो Subhi is one of my best friends, S लगेगा यहाँ। Rashmi Rathi is one of the best books, एक बुक तो होगा नहीं, कई बुकों में ये मुझे प्रिय है। I have ever read, मैंने कभी पढ़ी है। Amar sir is one of the best faculties of reasoning I know, एक फैकल्टी तो होगा नहीं, क्या होंगे, कई फैकल्टीज में ये स्पेशल है अमर सर। तो ये रहा हमारा जो है बेसिक्स जो है नाउन का, ये हमारा बेसिक्स है। तो हम लोग जो है एक बहुत कम एक हल्का सा टेस्ट लेंगे, जिसमें से जितने क्वेश्चंस पिछले एग्जामिनेशंस में आए हुए हैं उनको हम लोग देखेंगे। तो जब तक उनको नहीं देखते हैं, नाउन पे पूरा एकदम कंट्रोल कर लीजिए, फिर हम लोग उस क्वेश्चंस पे आएंगे, उस क्वेश्चंस को भी देखेंगे, लेकिन अलग तरीके से देखेंगे, क्योंकि वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आए हुए क्वेश्चंस हैं, लेकिन नाउन तो हमेशा हर जगह ही काम देगा, तो उसको यहाँ मिक्स नहीं करेंगे, सेपरेट क्लास उसकी लेंगे। तो चलिए आ, हम लोग यहीं पे नाउन का जो है सेकेंड पार्ट को ख़त्म करते हैं, फिर मिलेंगे एक ब्रेक के बाद, मिलते ही रहेंगे हमेशा और नए चैप्टर्स को लेके आते रहेंगे। धन्यवाद।